जयाहिन दोस्तों स्वागत आपका एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल सुप्रीम एत्वाई रीसी में समय की कमी के कारण दोस्तों हम वीडियो नहीं बना पारे थे तो चलिए हम अपने सेशन को कंटिन्यू करते हैं है एसे से गुरूप C और गुरूप D के लिए में टेस्ट सीरीज का यह मारा तेरवादीन है जो भी स्टूडेंट मेरे चैनल पर नहीं है तो चलिए सुरू करते हैं ए बी सी के वितन 2, 3, 5 के नुपात में है उनके वितन में करमस है 15%, 10% और 20% का अगर वर्दी की जाती है तो वितन में का नया अनुपात बताना है अबने देखो ABC का वितन का अनुपात दे रख्या है A, B, C 2 ratio, 3 ratio, 5 तो इसमें इजाफा कितना करना कितनी विर्दी हुई है ए में 15% की हुई है तो 2 का सिदा 115% कर देगे 115 बी के उसमें हो जाएगी 10% की विर्दी यानि 110 बटे 100 और C के वेतर में विर्दी हुई है 20% के तो 120 बटा 100 जीरो से जीरो सो से कैंसिल कर देना अगर इनको काटोगे तो आंसर आजाएगा आपका 23, 33 और ये 60 तो ये आंसर हो जाएगा नया वितन का जो अनुपात होगा इस अनुपात में होगा किसी दन्रासी पर 11 से 1,9% की दर्स से 3 वर्ष का चकरवर दिव्याज गयात करें अगर तीसरे वर्ष के चकरवर दिव्याज कितना है एक अजार रुपे है और दन्रासी भी अमने गयात करने है जेखो तीसरे वर्स केवल तीसरे साल का चक्रवर दिव्याज एक अजार रुपे हैं तो मैंने क्या बता था इसको fraction में लिखेंगे 11 से एक बटा 9% को लिख सकते हैं एक बटा 9 जो ये हर है इसको मुल्टा करके लिख लेंगे और जितने समय दे रख्या है उसके coding यहांपर क्या करेंगे समय 3 वर्स है तो यहांपर prepare करतेंगे समय 2 वर्स है तो दो करतेंगे यह हुजवन जाएगा 739 फिर मने यह मैंने यह मै dividing बता था आपको इंयवाड़ा इसका एक बटा 9 पिर एक बटा 9 एक बटा 9 के इसाबसी हुजएगा 81 81 C 81C अब फिर इनका एक बटनों के शाब से करेंगे तो 9 फिर 9 फिर 9 और ये हो जाएगा 1 या पट्री मेथट है compound interest मेंने complete करवा रखे है पले list में देख लेगा तो ये हो जाएगा क्यूस्टन में क्या बता रखा है कि 1000 रुपे तिसरे साल का ब्याज है तो यहां पर गुणा हो जाएगा ये 10 गुणा हो जाएगा अब आपने जो निकालना है यहां पर क्या दादे को दनरासी बतानी थी तो दनरासी हमने साथ 24 मान रखे थी इसको दस गुणा कर देंगे तो 7290 तो दनरासी आजाएगी यह अंसर हो गया बताना और क्या था तीन वर्स का चक्रवर दिव्याज तीन वर्स का चक्रवर दिव्याज ये को टोटल यह उता है यह सारा 81, 81, 89, 89 और यह एक सभी को जोड़ देंगे यह हो जाएगा 271 तो इसको भी हमने क्या करना है दस गुणा कर देना है तो अंसर आजएगा 2710 रुपिय तीन साल का चक्रवर दिव्याज नेक्स्ट क्यूशन देखो एक व्यपारी ने एक वस्तु को 20% आनी पर बेच जा यदि विक्रेमुल्य 100 रुपे बढ़ा दिया जाता तो उसे 5% लाब होता तो वस्तु का क्रेमुल्य ग्याद करे मैंने ट्रिक से बताया था कि उससे देखो 20% आनी है एक वस्तु को 20% आनी पर बेच दिया यह है माइनस में लिख लेते हैं 5% लाब तो पलस में लिख लेते हैं 5% लाब जब भी ऐसा कि उससे न आ जाए तो क्या करना है आपर लाब और आनी इनको जोड देंगे तो 20 और 5 कितना हो जाएगा 25 तो 25 को किसके बराबर रख देंग तो 25 से काटेंगे तो 25 का 100 औरी हो जाएगा 400 तो कोस्ट जो प्राइज रहेगा उसका करे मुल्य वो जाएगा 400 ठीक है ऐसे हम इसको सुल करेंगे अब देखते हैं यह बड़ा क्यूस्टन अगर मैं इसको डिटेल में बताऊ अगर हो सकत देखो डिटेल में भी एक बर इसकी किया और अगर वो से 100 रुपे बढ़ा कर बेशता यानि 80 की बजाए 100 रुपे बढ़ा कर बेशता तो उसे 55% का लाब होता तो 100 में 5% का लाब कितना 105 तो यह आपर इसका डिफेंस देखो पहले 80 रुपे में बेच रहा था अब वो 105 रुपे में बेच रहा है यानि 25 तो एक किताब गांकित मुल्य 150 रुपे है 10% का डिसकाउंट दे दिया तो अब उसका वेलू कितनी हुजएगी 90% यानि के 135 रुपे हुजएगा 135 रुपे में वो बेचेगा 3510 रुपे में कितनी किताबे खरी दिजा सकती है तो 3510 रुपे में एक किताब का कोस्ट या पर कितनी रुपे बेच रहा है 135 में तो 3510 किताबे टोटल कितनी किताबे खरी दिजा सकती है तो 26 किताबे खरी दिजा सकती है या अंसर हो जाएगा ABC करम से एक काम को 10, 15 और 20 तिनों में करते हैं 10, 15, 20 इनका LCM ले ले लेंगे तो टोटल काम आ जाएगा 6, 4 और 3 क्यों समझो, A और C ने दो दिन तक काम किया है तो A और C, A कितना है? A पलस C, यानि कि 6 और 3, 9 एक दिन में टेबल बनाते हैं, 9, A और C मिलकर तो दो दिनों तक अगर काम करेंगे, तो दो दिन में ये 18 टेबल बना देंगे इसका मतलब, टोटल 60 टेबल बनाने थी, 18 इनों ने बना दी तो कितनी बचेंगे बाकी? 42 टेबल और काम करना है, 24 टेबल बनानी है तो A की जगे B काम करने लग जाता है, यानि कि A अब काम चुटकर चला जाता है A की जगकोन आजाता है B काम करने लग जाता है तो B एगर काम करेगा तो बख्य जो ये 40 टेबल है B और C बनाएंगे तो B और C एक दिन में कितनी बनाते हैं चार और 3 7 4 और 3 7 टेबल बनाते दोनों मिलकर तो 240 टेबल कितने दिन में मना देंगे 6 दिन में मना देंगे पूच क्या रख्या है कि total काम कितने दिनों हो गया 6 दिन तो ये लगे याँपर और 2 दिन याँपर इनोंने A और C ने काम किया था तो 2 इसमें जोड़ देंगे तो total 8 दिन में जो है total काम हो जाएगा ये answer आजएगा आपका समान प्रकार के 10 पाइप एक टंकी को 24 मिन्ट में बर सकते हैं यदि 2 पाइप खराब हो जाते हैं तो 6 पाइप टंक बरने में कितना समय लेगे देखो 10 पाइप हैं 24 मिन्ट में बर देते हैं एक टंकी को तो 2 पाइप अगर खराब हो जाते हैं तो अब pipe करेंगे काम कितने 8 pipe, तो 8 pipe कितना समय लेंगे उसी tank को बरने में, तो यहां से अगर हम इसको sol करेंगे तो यहां जाएगा 8 से कटेंगे, तो 8 तिया, 24 तो 10 तिया 30, तो कितना समय लगेगा, 30 मिन्ट का समय लगेगा, यहां समुझेगा, दो ट्रेनों के मद्य गती का अनुपात 7 अनुपात 8 है, यदि दूसरी ट्रेन 4 गंटे में 400 किलोमेटर दोरती है, तो पहले ट्रेन की गती बताएं, देखो, पहले ट्रेन और ही दूसरी ट्रेन, रेश्यो है इनका गती का 7 रेश्यो 8, तो 4 गंटे में दूसरी ट्रेन 400 किलोम कै kilometer जाती है इतने गंटे में 4 गंटे में हम कहे deze क्या सकते हैं उसकी स्पीड कितनी है 100 km पड़ी देस्पीड कि यहां पर क्या कुत हो दूसरी ये साल क्या होगी तो मुणा मैं साथ कर देंगी तो आंसर आजाएगा कितना 87.5 किलोमेटर प्रतिगंटा यह आंसर हो जाएगा सरेड़ी 3, 7, 11, 15 यह दे रख्या है 40 पोदोगा योग बताना है आपको फार्मूला अगर यादो तो sn is equal to यह होता है आपका n by 2 into 2a plus n minus 1 into d यह आपका फार्मूला होता है देखो n का मतलब है 40 पोदों का योग तो 40 बते में 2 into 2 एक इवल्लू क्या है यह पहला नंबर होता है 3 तो 2 गुना में 3 plus n 4, 40 minus 1 d का मतलब होता है common difference सार्व अंतर जिसको बोलते हैं तो इनका difference कितना है 4 सबी का तो सार्वंतर आपका कितना हो जेगा 4 तो 2 सेगरी से कटेंगे तो यह आज यह कितना 20 तो यह बनेगा 20 यह जेगा 3 दूरी 6 plus यह जेगा 156 और यह जेगा 6 जोड़ देंगे तो 6 से 12 और यह जेगा 162 ठीक है 162 को गुना करेंगे 20 से तो यह जेगा 0 दो दूरी 4 दो चेके 12 और 2 एकम 2 रेक 3 बत्तिसो चालिस यह आंसर हो जेगा A plus B का whole square is equal to 25 है तो A square plus B square अगर 9 है तो A और B को ग्याद करना है देखो कैसे ग्याद करेंगे A plus B का whole square 25 है तो इस formula को खोल देंगे जो जगा A square B square 2AB is equal to 25 तो A square plus B square की जाना दे रख्या है No plus 2AB is equal to 25 तो यहाँ पर बचेगा 2AB 25 माइनस 9 यहाँ पर हो जाएगा यह हो जाएगा 16 तो यहाँ पर A B की value आजाएगी दो से डिवाइड करने के बाद 286 आंसर आजाएगा A B की value कितनी आजाएगी 8 यह आपका आंसर होगा तो आज के लिए दोस्तों इतना ही हमने जो है न जितने भी मैं आपको question करवाता हूँ सारे के सारे most important question होते हैं और इन question और सिद आपको exam में देखने को यह मिलेंगे आपने अच्छे तरिक्के से इनको एक बार अगर आप note नहीं करना चाहते कोई दिक्कत नहीं है तो इनको एक बार देखना है आपने और समझने की कोशिस करनी है आपने class को पूरी देखे अगरो तो आपको सही अच्छे से समझ में आएगा और किसी chapter में कोई दिक्कत रहती है किसी question में जैसे मान करते हो आप यह आ जाता है हमारा देखो time and work है या फिर कोई भी question आ जाता है profit and loss का percentage का जो भी question आता है तो playlist में ने 6-7 chapter आपके complete करवा रख आती है तो आप chapter को विजिट करना है playlist में आपको मिल जाएंगे chapter वहां से आप पूरा chapter आप cover कर सकते हो अच्छे तरिक्के से वहां से आप जो है notes भी बना सकते हो ठीक है तो अगर उन chapter को complete देखो गे तो यह चीज़े समझ में आएगी यहां पर क्या है हम सर्फ practice कर रहे है mix up चल रहे हमारा जितने भी हमारे chapter है सारे के सारे mix करके चल रहे हैं आपको एंज़ाम में आपको जिसका benefit जरूर मिलेगा ठीक है तो आज के लिए इतना है मिलते हैं अगली class में तब तक के लिए जय हिंद जय वारत